तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और जैसा कि आप लोगों को तो पता चल ही गया होगा कि ये जो वीडियो है hindi grammar का है, जिसमें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं उपसर्ग और प्रत्यय पर। ये दोनों hindi grammar का एक बेसिक सा टॉपिक है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोगों के एग्जाम में हर साल इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन देखने को मिलता है, चाहे टेंथ हो, ट्वेल्थ हो या फिर कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्यों ना हो, इस टॉपिक से रिलेटेड ज़्यादातर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो इसीलिए इस टॉपिक को इंपॉर्टेंट समझते हुए मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ, ताकि आप लोगों के एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन इस टॉपिक से रिलेटेड पूछे ना तो आप लोग छोड़ करना है। ठीक है, बहुत जल्द आप लोग को समझ में आ जाएगा। छोटा सा है, मैं आप लोग को पहले ही बता दी हूँ, बेसिक है। और ऐसा तरीका बताऊंगी कि कोई भी शब्द में क्या प्रत्यय है, क्या उपसर्ग है, ये सारा चीज़ आप लोग समझ जाएंगे। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट के साथ ये दिक्कत होती है, कंफ्यूज रहते हैं कि किसी भी शब्द में उपसर्ग कौन सा है और प्रत्यय कौन सा है। तो तरीका बताऊँगी, हर एक चीज़ मतलब फुल्ली डिस्कस करने वाले हम लोग उपसर्ग और प्रत्यय पर। ठीक, तो चलिए फुल्ली एनर्जी के साथ वीडियो की शुरुआत करते हैं और फटाफट इन दोनों टॉपिक को समझ लेते हैं। सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि उपसर्ग किसे कहते हैं, आखिर उपसर्ग है क्या चीज़। देखिए, उपसर्ग को इंग्लिश में कहा जाता है प्रीफिक्स, यानी कि वैसे अक्षर या फिर वैसे शब्दांश। शब्दांश मतलब समझते हैं शब्द का एक छोटा सा अंश, शब्द का एक छोटा सा टुकड़ा, यानी कि दो अक्षर से मिलकर बना हुआ शब्द या फिर तीन अक्षर से मिलकर बना हुआ शब्द को बोला जाता है शब्दांश। ठीक है, तो वैसे अक्षर या फिर वैसे शब्दांश जो किसी शब्द के शुरुआत में यानी कि पहले जुड़कर उसका अर्थ बदल दे, मतलब बदल दे, उसको कहा जाता है उपसर्ग। ठीक है, जैसे कि शर्म है, शर्म के आगे बे लगा दीजिए, बेशर्म हो जाएगा। शर्म का डायरेक्ट अर्थ ही बदल दिया, बेशर्म, जिसमें कोई शर्म और हया ना हो। ठीक है, तो शर्म के आगे बे लग गया, बेशर्म हो गया, तो बे क्या हो गया, बे एक अक्षर है जो कि बे को आप क्या बोलेंगे, उपसर्ग बोलेंगे। उसी तरह एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, इज्जत। इज्जत के आगे लगा दीजिए बे, तो बेइज्जत, तो बे उपसर्ग कहलाएगा। तो मतलब वैसे अक्षर या फिर वैसे शब्दांश जो किसी किसी शब्द के शुरुआत में लगकर उसका अर्थ बदल दे, उसे क्या कहते हैं, उपसर्ग कहते हैं। और इंग्लिश में प्रीफिक्स कहते हैं और उर्दू में शायद साबका कहा जाता है। ठीक, साबका मैं पढ़ाई हूँ ऑलरेडी, हाँ साबका ही कहा जाता है। ठीक, तो अब आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन किस तरह पूछता है, कोई भी एक शब्द उठा लेगा और बोलेगा कि इस शब्द का उपसर्ग क्या है, और ऑप्शन में चार ऑप्शन दिया रहेगा जिसमें उस शब्द का सही उपसर्ग एक ऑप्शन में दे देगा और आप लोग को चुनना है कि सही उपसर्ग क्या है उस शब्द का। तो इसी में बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, उनको मालूम ही नहीं रहता है कि कौन से शब्द में उपसर्ग क्या है। तो इसीलिए मैं लेकर आ गई हूँ ना, आप लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। देखिए, किसी भी शब्द के अंदर उपसर्ग क्या है कैसे मालूम करेंगे, इसका मैं तरीका यहाँ पर लिख दी हूँ। देखिए, किसी भी शब्द के अगर शुरुआत में अ है तो अ क्या कहलाएगा, उपसर्ग कहलाएगा। जैसे कि असत्य, सत्य के आगे क्या लग गया है, अ, तो अ क्या हो गया आप लोगों का, उपसर्ग हो गया। मैं आप लोगों को भी बताई ना, किसी भी शब्द के शुरुआत में पहले जुड़कर उसका अर्थ बदल दे। सत्य का मतलब सही, और सही सत्य के आगे क्या लग गया, असत्य, यानी कि असत्य मतलब गलत।
ठीक है, तो अ क्या हो गया, अ इस शब्द के शुरुआत में जुड़कर सत्य का मतलब बदल दिया, अर्थ बदल दिया, तो इसमें अ क्या हो गया, उपसर्ग हो गया। उसी तरह है अज्ञान, ज्ञान के आगे अ आकर जुड़ जा रहा है। ध्यान दीजिए यहाँ पर ज्ञान एक शब्द है, ज्ञान क्या है, एक शब्द है, और एक शब्द के आगे आकर अक्षर जुड़ जा रहा है अ, तो अज्ञान हो जा रहा है, जो कि उस शब्द का अर्थ ही बदल दे रहा है। ज्ञान का मतलब जिसके पास नॉलेज हो, ज्ञान हो, और ज्ञान के आगे अ लग गया, अज्ञान मतलब जिसके पास नॉलेज ना हो, ज्ञान ना हो, उसे कहते हैं अज्ञान। तो शब्द के आगे एक अक्षर जुड़ जा रहा है, शब्द के आगे आकर एक अक्षर जुड़ जाने की वजह से उस शब्द का अर्थ बदल जा रहा है, तो उस अक्षर को कहेंगे, शुरुआत वाले अक्षर को उपसर्ग। ठीक, अ हो गया आप लोगों का उपसर्ग। उसी तरह है आ, आ क्या है, उपसर्ग है, किसी भी शब्द के आगे जाकर जुड़कर उसका अर्थ बदल देता है। जैसे कि हार, हार के आगे आ जुड़ गया तो आहार, आहार मतलब भोजन। ठीक है, तो आ क्या है आप लोग का उपसर्ग है। आगमन, पहले गमन था और शुरुआत में आ लग गया तो आगमन, अर्थ बदल दिया ना आ जुड़कर, तो आ क्या हो जाएगा आप लोगों का उपसर्ग। ठीक है, उसी तरह है अगला उपसर्ग है अनमोल। तो ये सारा मैं उपसर्ग लिखी हूँ, जितना भी ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ ना, ये सब उपसर्ग है। ठीक है, जो किसी शब्द के शुरुआत में जुड़कर उसका अर्थ बदल देता है। तो इन सभी उपसर्ग को आप लोग को ध्यान से देख लेना है और माइंड में फिट कर लेना है, यानी कि याद कर लेना है, क्योंकि ये सारा उपसर्ग मैं लिख दी हूँ, इसी में से आप लोगों को एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा और कहीं से भी नहीं। ठीक है, मतलब ज़्यादातर जितना भी उपसर्ग होता है सभी लगभग उपसर्ग को मैं यहाँ पर लिख दी हूँ। ठीक है, जो कि किसी शब्द के शुरुआत में जुड़कर उसका अर्थ बदल देते हैं। ठीक है, तो देखिए अन है, अन क्या है, एक उपसर्ग है जो किसी शब्द के शुरुआत में जुड़कर उसका अर्थ बदल दे। जैसे कि मोल है, मोल के आगे अन लग गया तो अनमोल हो गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अनदेखा, देखा के आगे अन लगा दीजिए तो अनदेखा। ठीक है, उसी तरह है अनु, अनुशासन, पहले शासन था, शासन के आगे अनु लगा दिए तो अनुशासन हो गया, तो अनु क्या है आप लोग का उपसर्ग है। अधि, अधि उपसर्ग है, कार के आगे अधि लग गया है तो अधिकार। ठीक है, अपमान, मान के आगे अप लग गया तो अपमान, तो अप क्या है आप लोगों का उपसर्ग है। ठीक है, अभिमान, अभिमान में अभी आप लोगों का हो जाएगा उपसर्ग, क्योंकि मान के आगे अभी लग गया है तो अभी क्या हो गया आप लोगों का उपसर्ग हो गया। इसी तरह आप लोगों को देगा कोई भी, मान लीजिए अभिमान उठा लिया और पूछेगा कि अभिमान में उपसर्ग क्या है, और ऑप्शन में दिया रहेगा मान दिया रहेगा, अ दिया रहेगा, अभी दिया रहेगा और आन दिया रहेगा, तो सही आंसर क्या होगा, सही ऑप्शन अभी होगा। ये आप लोगों को मालूम रहेगा तभी तो आप लोग बताएंगे ना, तो इसीलिए मैं सारा का सारा उपसर्ग लिख दी हूँ ताकि आप लोग याद कर ले, ध्यान में रख ले सभी उपसर्ग को। ठीक है, अभी है, अ है, अ क्या है उपसर्ग है, गुड़ के आगे अ लग गया तो अवगुण हो गया है, गुड़ का अर्थ ही बदल दिया, अवगुण कर दिया, तो अ क्या हो जाएगा उपसर्ग हो गया। ये सारा का सारा उपसर्ग आप लोग को याद रख लेना है, क्योंकि इसी में से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। उत, उत क्या है उपसर्ग है जो कि नति के आगे लग गया है। आप लोग सोच रहे होंगे कि उन्नति में, उन्नति में उन होना चाहिए ना उपसर्ग, तो उत कहाँ से आ गया। देखिए उत होता है, उत और प्लस नति, उत प्लस नति मिलकर होता है उन्नति। तो शुरुआत में क्या है, उत है, तो उत जुड़कर क्या हो गया, उन्नति बन गया। नति के आगे क्या जुड़ गया, उत, तो उन्नति बन गया, तो उत हो जाएगा आप लोगों का उपसर्ग, ठीक। उन नहीं होगा, उन प्लस नति नहीं, उत प्लस नति, उन्नति, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, उपकार के आगे उप लग गया तो उपकार, तो उप क्या हो गया, उपसर्ग हो गया। कु है उपसर्ग, कुकर्म, ठीक है, कुपुत्र, ऐसे होता है ना, तो कु क्या, पुत्र के आगे कु लग गया तो कुपुत्र, कर्म के आगे कु लग गया तो कुकर्म, तो कु क्या हो गया आप लोगों का उपसर्ग। आगे बढ़ते हैं, दूर भी उपसर्ग है, जैसे कि दुर्दशा, ठीक है। और क है, क भी उपसर्ग है, जैसे कि कपूत होता है, ठीक है। और नी है उपसर्ग, नी मग्न, ठीक है, निमग्न, नी क्या है आप लोगों का उपसर्ग है, जो कि मगन के आगे लग गया है नी, तो निमग्न हो गया। आगे है प्र, हार के आगे प्र लग गया तो प्रहार हो गया, तो प्र क्या है, उपसर्ग है। बल है, बल के आगे प्र लग गया तो प्रबल, ठीक है। आगे है पर, पर क्या है, उपसर्ग है, जैसे कि दादा के आगे पर लग गया तो परदादा, नाना के आगे पर लग गया तो परनाना, परदादा समझते हैं ना, दादा के पिताजी को शायद परदादा कहते हैं, हाँ आप लोग हमें कमेंट में बताइएगा, ठीक है, परदादा किसे कहते हैं, परनाना किसे कहते हैं, कमेंट में बताइएगा, ठीक है। तो पर क्या है आप लोग का उपसर्ग। परी भी उपसर्ग है, जैसे कि क्रमा के आगे परी लग गया तो परिक्रमा, ठीक है। प्रति, प्रति प्लस एक, प्रति एक, ठीक है, तो प्रति क्या हो गया आप लोग का उपसर्ग है। देखिए इसमें नहीं पता चल रहा है कि क्या है उपसर्ग, लेकिन इसमें क्या हो जाएगा, आप लोग सोच रहे हैं कि सिर्फ इतना ही होगा प्रत, लेकिन ऐसा नहीं है। प्रति इसमें क्या है, उपसर्ग है, प्रति प्लस एक, प्रति एक, ठीक। और वी हो गया आप लोगों का उपसर्ग विकार, ठीक। स है उपसर्ग, पुत क्या गया, स लग गया सपूत। सम, सम प्लस मान, तो सम्मान बना है, ठीक है, तो सम क्या हो गया आप लोगों का उपसर्ग। सुपुत्र, पुत्र के आगे सु लग गया तो सुपुत्र, तो सु हो गया आप लोगों का उपसर्ग। बिन उपसर्ग है, बिन खाए, ठीक है, तो बिन क्या हो गया उपसर्ग, बिन खाए, बिन पिए, बिन देखे, ठीक है, तो ये सारा चीज़। भर पेट, भर क्या है आप लोगों का उपसर्ग, ठीक है। सु है सुसंगीत, सुसंगति, हाँ सुसंगति, सु क्या हो गया आप लोगों का उपसर्ग, यहाँ पर भी सु था, दो दो बार लिखा गया है, कोई दिक्कत नहीं है। सु क्या है उपसर्ग है, जैसे कि सुसंगति, सुपुत्र। आगे है औ, औनत, शुरुआत में क्या लग गया है औ, तो औ क्या हो गया आप लोगों का उपसर्ग हो गया। तो ये तो समझ गए आप लोग, सारा उपसर्ग मैं आप लोग को बता दी। अब हम लोग चलते हैं प्रत्यय की ओर। अब हम लोग समझते हैं कि pratyay kise kahte hai, आखिर क्या है प्रत्यय। तो देखिए प्रत्यय को इंग्लिश में कहा जाता है सफिक्स और उर्दू में कहा जाता है लाहका, यानी कि वैसे अक्षर या फिर वैसे शब्दांश। शब्दांश में आप लोग को भी बताइए ना, शब्द का एक छोटा सा अंश, टुकड़ा, दो अक्षर से बना हुआ शब्द, या फिर जैसे कि देखिए शब्दांश का मतलब ये है, दो अक्षर से बना हुआ ये शब्दांश है ना, अ और न दो अक्षर से मिलकर बना हुआ है, तो इसको बोलेंगे आप लोग शब्दांश। अनु ये क्या है, एक शब्दांश है, इसको आप लोग अक्षर बोलेंगे क्योंकि ये अकेला है।
क है एक अकेला अक्षर, तो इसको आप लोग अक्षर बोलेंगे, लेकिन वहीं पर औ, ये दो अक्षर से बना हुआ शब्दांश है, शब्द है, तो इसको आप लोग बोलेंगे शब्दांश। अभी आप लोग का शब्दांश है क्योंकि इसमें दो अक्षर है, ठीक। तो दो अक्षर से मिलकर बने हुए शब्द को शब्दांश कहते हैं, ठीक। तो वैसे अक्षर या फिर वैसे शब्दांश जो किसी शब्द के लास्ट में, अंत में जाकर जुड़ जाए और उस शब्द का अर्थ बदल दे, तो उस अक्षर को या फिर उस शब्दांश को हम लोग कहते हैं प्रत्यय। ये ठीक उपसर्ग का उल्टा है। उपसर्ग में किसी भी शब्द के शुरुआत में अक्षर जुड़कर उस शब्द का अर्थ बदल दे तो उसको बोलते हैं उपसर्ग। अब उसी का ठीक उल्टा है ना प्रत्यय, जो वैसे अक्षर या फिर वैसे शब्दांश जो किसी शब्द के लास्ट में जुड़कर, अंत में जुड़कर उसका अर्थ बदल दे, उसको क्या बोलते हैं प्रत्यय। जैसे कि मान लीजिए पेट है और लास्ट में ऊ जोड़ दीजिए तो पेटू, ठीक है। पूजा है और प्लस आरी तो पुजारी, तो लास्ट में पेटू, पेटू में क्या प्रत्यय है, पेट प्लस ऊ, तो लास्ट वाला जो अक्षर है वो है ऊ, तो ऊ क्या हो जाएगा प्रत्यय। पुजारी तो पूजा प्लस आरी, तो आरी हो जाएगा आप लोगों का प्रत्यय। लास्ट वाला अब अक्षर, इसमें शुरुआत वाला हो जा रहा था उपसर्ग और इसमें लास्ट वाला अक्षर हो जाएगा, नहीं तो शब्दांत हो जाएगा प्रत्यय। एग्जाम्पल लेते हैं, अब कैसे पहचानेंगे कि कोई भी शब्द में क्या प्रत्यय है, उसका मैं सारा प्रत्यय लिख दी हूँ यहाँ पर। जितना भी प्रत्यय होता है लगभग प्रत्यय को मैं लिख दी हूँ, जिसको आप लोग को ध्यान में रख लेना है, याद कर लेना है। देखिए आई, किसी भी शब्द के लास्ट में अगर आई जाकर जुड़ जाता है तो आई क्या हो जाएगा, प्रत्यय हो जाएगा। जैसे कि बुराई, बुराई, लड़ाई, शहनाई, तो ये सब क्या हो जाएगा, प्रत्यय। लास्ट में अगर आई है तो आप लोग ध्यान से देखिएगा, अगर लास्ट में आई है तो बस उसको बोल दीजिए प्रत्यय, ठीक। आहट, घबराहट, चिकनाहट, तो ये लास्ट में आहट आ रहा है ना, तो आहट हो जाएगा आप लोग का प्रत्यय। आ, लास्ट में अगर आ है, जैसे कि झूला, झूलना प्लस आ झूला, घबराना प्लस आहट घबराहट, ठीक, तो आहट हो गया आप लोग का प्रत्यय। झूलना प्लस आ झूला, तो क्या हो जाएगा, आ हो जाएगा आप लोग का प्रत्यय। भूलना प्लस आ भूला, ठीक, तो ये हो जाएगा आ आप लोग का प्रत्यय। लास्ट में क्या आ रहा है, आ आ रहा है, तो आ बोल देंगे क्या प्रत्यय। आगे है ई, बोली, हंसी, भारी, सब में क्या आ रहा है, लास्ट में ई आ रहा है, ठीक है, तो इस ई क्या हो जाएगा आप लोग का प्रत्यय। सबको ध्यान से देखना है कि लास्ट में ई तो नहीं आ रहा है या फिर आर तो नहीं आ रहा है ना, तो अगर ई आ रहा है तो ई को बोल देंगे प्रत्यय, आ रहा है तो आ को बोल देंगे प्रत्यय। अक्कड़, लास्ट में क्या है, अक्कड़, घुमक्कड़, ठीक है, तो घुमक्कड़ क्या हो जाएगा, घुमक्कड़ में प्रत्यय क्या हो जाएगा, अक्कड़। आऊ क्या है आप लोग का प्रत्यय है, जैसे कि टिकाऊ, बिकाऊ, लास्ट में क्या आ रहा है, आऊ, आऊ पुराण। देखिए इसमें ऐसा मतलब शुरुआत में उपसर्ग तो पहचानना आसान है, क्योंकि उपसर्ग ऐसा होता है ना जो शुरुआत में जुड़ जाता है और इसको छांट सकते हैं आप लोग, लेकिन प्रत्यय को छांटना आसान नहीं है। जैसे कि आऊ, टिकाऊ, टिकाऊ में ये एक टिक, टिकना प्लस आऊ, ठीक है, टिकाऊ हो जाए, मतलब लास्ट वाला जो ये शब्दांश है ना पूरा शब्द में जाकर जुड़ जा रहा है।
ठीक है, इसमें आप लोग उच्चारण करेंगे ना, प्रोनाउंसिएशन पढ़ेंगे तभी आप लोगों को मालूम चलेगा कि उस शब्द में प्रत्यय क्या है। जैसे कि टिकाऊ, इस तरह देखेंगे तो लास्ट में आप लोग को सिर्फ ऊ प्रत्यय दिखाई देगा, लेकिन ऐसा नहीं है, आऊ होगा, टिकाऊ, आऊ लास्ट में प्रोनाउंसिएशन से मालूम चलेगा कि क्या प्रत्यय है उस शब्द में, उस शब्द में प्रत्यय क्या है, कौन सा प्रत्यय है। आप लोग जब पढ़ेंगे ना तो प्रोनाउंसिएशन, उच्चारण से मालूम चलेगा। टिकाऊ तो लास्ट में आऊ उच्चारण आ रहा है ना, तो आऊ क्या हो जाएगा आप लोग का प्रत्यय। ठीक, आरी, पुजारी, ठीक है, आप लोग के हिसाब से सिर्फ लास्ट में री होना चाहिए प्रत्यय, लेकिन आप इसको पढ़ कर देखिए, पुजारी, आरी आ रहा है लास्ट में तो आरी होगा आप लोग का प्रत्यय। भिखारी लास्ट में आरी, तो आरी होगा आप लोग का प्रत्यय। ठीक है, आओ, बहाओ, बचाओ, तो आओ क्या होगा प्रत्यय। आलू, झगड़ालू, झगड़ना प्लस आलू, झगड़ालू, दया प्लस आलू, दयालु, ठीक, तो आलू क्या हो जाएगा आप लोग का प्रत्यय। देखिए ऐसे अच्छे तरीके से जाकर जुड़ रहा है लास्ट में कि लग ही नहीं रहा है कि आलू है। आप लोग को दिख रहा होगा कि दयालु में लास्ट में सिर्फ लू है ना, तो लू हो जाएगा प्रत्यय, लेकिन ऐसा नहीं है। पढ़ कर देखिए, दयालु, आलू लास्ट में आ रहा है ना, तो ऐसे अच्छे तरीके से जाकर जुड़ गया है दया में आलू कि लग ही नहीं रहा है कि आलू है, ऐसा लग रहा है कि लू प्रत्यय है, लेकिन ऐसा नहीं है, आलू होगा। ठीक, इस तरह आप लोग पढ़ कर देखिएगा उच्चारण। अगर प्रत्यय ढूंढना हो ना तो पढ़िएगा, सबसे पहले उच्चारण कीजिएगा, प्रोनाउंसिएशन अच्छा से कीजिएगा, तब लास्ट में देखिएगा कि प्रत्यय कैसा है। वैसे भी प्रत्यय मैं सारा का सारा लिख दी हूँ, इसी में से आप लोग का पूछेगा। ठीक, ता है, ठीक है, एकता, पढ़ता, जाता, खाता, पीता, सोता, बैठता, उठता, तो ता क्या हो जाएगा प्रत्यय। इक, ऐतिहासिक, दैनिक, ये सब क्या हो जाएगा, इन सभी शब्दों में इक क्या है, प्रत्यय है। ठीक है, इन, पुजारिन, पुजारी प्लस इन, पुजारिन, तो इन क्या हो जाएगा आप लोग का प्रत्यय। ऊ है, पेटू, बजारू, तो ऊ क्या हो जाएगा प्रत्यय। कार है, कथाकार, चित्रकार, ठीक, कहानीकार, ठीक है, गधकार, तो ये सब क्या हो जाएगा, इन सभी शब्दों में लास्ट में क्या है, कार आ रहा है, तो कार बोल देंगे आप लोग प्रत्यय। ईला, जैसे कि खर्चीला, ठीक है, तो ईला हो गया आप लोग का प्रत्यय। आगे बढ़ते हैं, पा, बुढ़ापा, मोटापा, तो लास्ट में क्या रहा है, पा, पा बोल देंगे प्रत्यय। लड़कपन, लड़कपन में लास्ट में पन, तो पन हो गया आप लोगों का प्रत्यय। बचपन, ठीक है, गाड़ी वाला है तो गाड़ी वाला, दूध वाला, तो वाला हो जाएगा आप लोगों का प्रत्यय, क्योंकि लास्ट में वाला जुड़ जा रहा है। ठीक है, एरा, सपेरा, लुटेरा, ठीक है, तो एरा, इन सभी शब्दों में लास्ट में क्या आ रहा है, एरा, तो एरा को बोल देंगे प्रत्यय। ठीक है, या है, सोया, खोया, पिया, गाया, लास्ट में क्या आ रहा है, या आ रहा है, तो या हो गया आप लोग का प्रत्यय। ईया, घटिया, मुखिया, देखिए यहाँ पर लास्ट में आप लोगों को लग रहा है या आ रहा है तो या होना चाहिए ना प्रत्यय, लेकिन ऐसा नहीं है। यहाँ पर थोड़ा सा माइनर सा डिफरेंस होता है जिसकी वजह से स्टूडेंट गलती कर देते हैं। आप लोगों को लग रहा होगा कि घटिया में लास्ट में या आ रहा है तो या या तो हो जाना चाहिए प्रत्यय, लेकिन यहाँ पर पढ़ कर देखिए घटिया, ईया, या आ रहा है, तो ईया हो जाएगा आप लोगों का प्रत्यय, ना कि या। ठीक है, अगर मैं सिर्फ लिख दूँ मुखिया, तो मुखिया में ऐसे मुखिया लिख दूँ तो आप लोग कहेंगे कि मुखिया में लास्ट का जो प्रत्यय है वो है या, बस या हो जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं है, पढ़िए मुखिया, लास्ट में क्या आ रहा है, या हो आ रहा है, ईया ईया, तो ईया हो जाएगा आप लोगों का प्रत्यय। यही आप लोगों को ध्यान में रखना है, पढ़ कर देखना है, उच्चारण अच्छे से करना है, प्रोनाउंसिएशन, तब आप लोग को मालूम चलेगा कि सही प्रत्यय क्या है। ठीक है, घटिया, मुखिया, ये सब क्या हो जाएगा, इन सभी शब्दों में ईया आप लोग का प्रत्यय होगा। जबकि सोया में लास्ट में डायरेक्ट या आप लोग को दिखाई दे रहा है, खोया लास्ट में आप लोग को समझ में आ जा रहा है कि या है लास्ट में, पिया, गाया, या, तो या आप लोगों का इन सब में प्रत्यय हो जाएगा। लेकिन घटिया मुखिया में ईया होगा आप लोगों का प्रत्यय। पालक, बैठक, लास्ट में क्या आ रहा है, अक आ रहा है, तो अक हो जाएगा आप लोग का प्रत्यय। ढक्कन, तो लास्ट में अन, तो अन हो गया आप लोगों का प्रत्यय। दिखावा, आवा, ठीक, बुलावा, तो आवा क्या हो गया प्रत्यय। सजावट, लास्ट में आवट है ना, दिखावट, तो आवट हो गया प्रत्यय। कारीगर, गर है लास्ट में, तो गर हो जाएगा आप लोग का प्रत्यय। ठीक है, दार, दुकानदार, ये हो जाएगा दार आप लोग का प्रत्यय। आस, मिठास, कपास, तो आस हो गया आप लोग का प्रत्यय। ईमा, लालिमा, महिमा, तो इन सभी शब्दों में प्रत्यय क्या है, ईमा है। लालिमा में लास्ट में क्या पता चल रहा है, ईमा, महिमा, ईमा, तो ई हो गया आप लोग का प्रत्यय। आगे बढ़ते हैं, अरा, हत्यारा, ठीक है, आना, राजपूताना, लास्ट में अगर आना है जैसे कि राजपूताना, तो उसको क्या बोलेंगे, प्रत्यय। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का प्रत्यय। ये सभी क्या है, ब्लैक कलर से लिखी हुई सारा का सारा प्रत्यय है। तो इन सभी प्रत्यय को आप लोग को ध्यान से देख लेना है। अगर ये सारा चीज़ आप लोगों को याद हो गया ना, उपसर्ग और प्रत्यय जितना भी बोर्ड पर लिखी हूँ ये सब कुछ याद हो गया, तो आई थिंक आप लोग एक भी क्वेश्चन इस दोनों टॉपिक से रिलेटेड छोड़ कर नहीं आएंगे। कोई भी क्वेश्चन पूछ देगा उपसर्ग और प्रत्यय से, आप लोग पक्का है कि बनाकर आएंगे। बस आप लोगों को ये याद कर लेना है उपसर्ग और प्रत्यय। ठीक, तो आई थिंक हर एक चीज़ समझ में आया होगा। तो पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट, क्योंकि अगर आप लोग चाहते हैं नोट्स बनाना तो आप लोग बना भी सकते हैं, या फिर जो मैं स्क्रीनशॉट लेने का समय दे रही हूँ इसको स्क्रीनशॉट लेकर आप लोग डायरेक्ट नोट्स निकलवा भी सकते हैं। ठीक, लिखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ठीक, तो पहले यहाँ तक ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए, जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो, और उसके बाद से चारों तरफ शेयर कर देना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं ना, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटे को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।